Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज हम यहाँ पे पंजाब सिविल सर्विसेज के लिए पीवाईक्यू डिस्कस करने वाले हैं। Previous year question for the mains examination, right. हम मेंस एग्जामिनेशन के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं स्टूडेंट। और लास्ट टाइम स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया जिसमें मैंने जनरल स्टडी पेपर फोर डिस्कस किया था। पीछे से स्टार्ट कर रहे हैं general study paper four three two. As per my previous video जिसमें मैंने ये डिस्कस किया था कि जो प्री हमारा जो मेंस एग्जामिनेशन है उसकी प्रिपरेशन आपको किस तरीके से स्टार्ट करनी चाहिए, तो तब मैंने आपको एडवाइस दी थी कि हाँ जी आप जो प्रीवियस अगर आप मेंस की प्रिपरेशन की तरफ बढ़ रहे हो तो सबसे पहले आप पेपर फोर उठाइए, राइट। तो आज हम पेपर नंबर थ्री की डिस्कशन करेंगे स्टूडेंट, पेपर थ्री की डिस्कशन करेंगे स्टूडेंट। ओके जी, ठीक है जी। तो मूव करते हैं हमारे पेपर नंबर थ्री के ऊपर। एज you already know कि नोटिफिकेशन हमारी कभी भी आउट हो सकती है, तो प्रिपरेशन तो हमें रखनी ही पड़ेगी, otherwise we lose our option. ठीक है, okay. So let's understand our PYQ paper number three for the twenty twenty. तो उसको समझने से पहले थोड़ा सा हम सिलेबस से गो थ्रू कर लेते हैं कि हाँ जी, जैसे हमने पहले किया था कि सिलेबस क्या है हमारा पेपर नंबर थ्री का, क्योंकि अगर सिलेबस आपके माइंड में होगा तभी तो आप you know questions को ये देख पाओगे कि हाँ जी ये क्वेश्चन नंबर, फॉर एग्जांपल मान लो मैं आपको यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चंस दे दूँ, तो अगर आपको यही नहीं पता कि हाँ जी ये ट्वेंटी क्वेश्चंस जो हैं वो कौन से पेपर से बिलोंग करते हैं, जीएस पेपर वन से बिलोंग करते हैं, टू से, थ्री से या फोर से, ठीक है, तो फिर तो आप सोच ही लीजिए कि आपने सिलेबस जो है वो देखा ही नहीं अच्छे से, है ना। और अगर सिलेबस नहीं देखा it means क्या है, इसका मतलब ये है कि you are a very non serious student. ठीक है, जब आपको यही नहीं पता कि आपको कौन से रास्ते पे जाना है, आपको उस रास्ते के बारे में नहीं पता, तो फिर डेस्टिनेशन तो बहुत दूर की बात है, राइट। तो सबसे पहले तो यही पता होना चाहिए कि हाँ जी सिलेबस क्या है, राइट। एंड आफ्टर that आप उसके उससे रिलेटेड जो भी आपके सामने जो भी आपके सामने मटेरियल आता है उसको आप उस तरीके से जज कर पाते हो। फॉर इंस्टेंस अगर मैं बात करूँ, मान लीजिए आपके पास एक गवर्नेंस का क्वेश्चन आया और आपको यही नहीं पता कि ये गवर्नेंस का क्वेश्चन है और गवर्नेंस में भी ये एडमिनिस्ट्रेशन से पूछा गया क्वेश्चन है, या मान लीजिए आपके सामने एक डिसीजन मेकिंग का क्वेश्चन आया, आपको यही नहीं पता कि डिसीजन मेकिंग का क्वेश्चन है क्या है, इस क्वेश्चन को लेके जाने का क्या वे है, राइट। बिकॉज हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का एक अलग तरीका है स्टूडेंट। उसी तरीके से स्टूडेंट हमारे जो जनरल स्टडी के पेपर चार पेपर हैं उनको करने के अलग-अलग तरीके हैं, हर जगह पे आप हर क्वेश्चन को आप एक ही वे में एड्रेस नहीं कर सकते। मैं आपको इसका एक सिंपल सा एग्जांपल देती हूँ। फॉर एग्जांपल आपको क्वेश्चन जो है वो एग्रीकल्चर से आता है। अब जो हमारी एग्रीकल्चर है वो दो जगह पे दी हुई है। पहला हमारी जोग्राफिकल, जोग्राफी के अंदर भी हमारी एग्रीकल्चर आती है और हमारी इकोनॉमी के अंदर भी एग्रीकल्चर आती है। तो उसको हम economical geography, sorry economical agriculture बोलते हैं और इधर वाले पार्ट को हम जोग्राफी वाले में बोलते हैं। तो अगर इकोनॉमिकली आपसे क्वेश्चन पुट किया गया है तो आपको इकोनॉमिकली, इकोनॉमी के प्रोस्पेक्टिव से आपको आंसर देना है, और अगर आपको ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन पुट किया गया है तो आपको ज्योग्राफी के हिसाब से आंसर देना है। ऐसा नहीं है कि अगर आपको ज्योग्राफी से में क्वेश्चन आया है एग्रीकल्चर से और उसमें आप इकोनॉमी के स्टैटिस्टिक्स यूज़ करने बैठ गए और इकोनॉमी का पोर्शन उसमें आपने डिस्कस कर दिया तो वो बिल्कुल इररेलिवेंट है। ठीक है, गलत तो नहीं मानेगा एग्जामिनर, बट हाँ वो सही भी नहीं है वहाँ पे, राइट। मान लीजिए आपने ज्योग्राफी में आपको सिंपल एक क्रॉप पे क्वेश्चन आया, क्रॉप्स पे एक क्वेश्चन आता है, क्रॉपिंग पैटर्न पे क्वेश्चन आता है, और आप जो है उसके अंदर हमारे रिसेंटली जो बजट है उसमें से आप उठा के डेटा डालना शुरू कर देते हो, आप उसके अंदर इकोनॉमी का पोर्शन डालना शुरू कर देते हो कि हाँ जी इकोनॉमिकली ये है, इकोनॉमिकली वो है, तो उस क्वेश्चन की कोई रेलिवेंस इतनी खास रह नहीं जाती। उसके बाद वही आपको वो घिसे पिटे दो तीन नंबर दे देगा आउट ऑफ फिफ्टीन, ठीक है। बट अगर आप स्ट्रिक्टली ज्योग्राफी पे रहते या एक स्ट्रिक्टली आप इकोनॉमी पे रहते according to the demand of the that question, फिर आप बिल्कुल सही नंबर आप ग्रैब कर सकते हैं, ठीक है जी। ओके, तो उसी पे मैं यहाँ पे डिस्कशन करूँगी स्टूडेंट। तो सिलेबस देखते हैं सबसे पहले। तो सिलेबस देखिए स्टूडेंट, सिलेबस आपके सामने है, ठीक है। मैं ज़्यादा डिटेल फॉर्म में सिलेबस पे नहीं जाऊँगी क्योंकि ये ऑलरेडी हमने काफ़ी बार सिलेबस ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। बस मैं आपको सिर्फ बताना चाह रही हूँ कि जो हमारा जनरल स्टडी पेपर फोर है उसमें जो सबसे पहला सब्जेक्ट है that is our economy. Economy का पोर्शन है, दूसरे नंबर पे स्टैटिस्टिक्स का है और थर्ड नंबर पे हमारी सिक्योरिटी है। सिक्योरिटी इशू, सिक्योरिटी इशू में भी आपके दो पोर्शन हैं स्टूडेंट, एक हमारी एक्सटर्नल सिक्योरिटी और एक हमारी internal security. You know that कि इंडिया को दोनों तरफ से you know challenges रहते हैं सिक्योरिटी को लेकर, एक हमारे एक्सटर्नल थ्रेट और एक हमारे इंटरनल थ्रेट। क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि इंडिया के इंटरनल चैलेंजेस जो हैं क्या वो ज़्यादा हैं या फिर एक्सटर्नल चैलेंजेस ज़्यादा हैं? तो कमेंट कीजिए स्टूडेंट, देखते हैं कौन सही रिप्लाई करता है, ठीक है जी। तो बात करते हैं सबसे पहले इंडियन इकोनॉमी की। तो देखिए, issues related to planning, mobilisation of resources, development, employment, sustainable development, inclusive growth, इन चीज़ों की उन्होंने बात की है। दूसरे नंबर पे वो यहाँ पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो हमारा you know P W system है, पी डब्ल्यू डी जो हमारा पी डी एस सिस्टम जो है जिसके अंडर हम राशन को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, दाल चावल आटा जो हम you know you know जो भी पॉवर्टी लाइन के नीचे आते हैं उनको हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो यहाँ पे उनके बारे में यहाँ से हमसे सिलेबस में पूछा गया है। दूसरे नंबर पे जो हमारी you know है वो है हमारा लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड। You know that कि इंडिया के अंदर लैंड रिफॉर्म्स ने कितना ज़्यादा इम्पैक्ट डाला है हमारी एग्रीकल्चर के ऊपर, ठीक है, एग्रो इकोनॉमी के ऊपर लैंड रिफॉर्म्स जो हैं वो बहुत इम्पैक्ट करते हैं स्टूडेंट। तो उसी पे यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, सिलेबस में आपसे मेंशन है। दूसरा है हमारा infrastructure, energy, port, road, you know that कि ये हमारे इकोनॉमी के यहाँ पे पिलर्स हैं, ठीक है। स्टैटिक्स, ग्राफ एंड डायग्राम्स, ये जो हैं, ये वाला जो पोर्शन है, the part will test the candidates ability to draw conclusion. For example मान लीजिए आपको एक चार्ट दे दिया जाता है, आपको एक स्टेटिस्टिकल डेटा दे दिया जाता है एंड आफ्टर that आपको उसमें से कंक्लूजन निकालना है। इससे रिलेटेड हम अपने पी वाई क्यू क्वेश्चन देखेंगे, तब आपको ज़्यादा अच्छा आइडिया लगेगा, राइट। ठीक है जी। तो यहाँ पे उन्होंने यही बात बोली है, information presented in a statistical, graphical and diagrammatical forms and interpret the scene. ठीक है, आपके सामने ग्राफ होगा, स्टेटिस्टिकल डेटा हो सकता है, कोई डायग्राम हो सकता है, जिसमें से आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना कंक्लूजन जो है वो निकालनी है। ठीक है, ये पेपर थ्री का हमारा सिलेबस था बच्चे। ठीक है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ठीक है जी, ओके। तो अब हम मूव करते हैं हमारे, हमारे, अ, पी वाई क्यू के ऊपर। एक एक करके पी वाई क्यू देखेंगे। ठीक है, जो हमारे जनरल स्टडी पेपर थ्री है ट्वेंटी ट्वेंटी का, उसको हम देखेंगे। सारे पेपर डिस्कस नहीं करूँगी मैं आपके साथ, ये मैंने पहले ही बता क्लियर कर दिया था आपको। तो रिसेंट का जो हमारा पेपर है ट्वेंटी ट्वेंटी, उसी में हम जनरल स्टडी पेपर को थ्री को देखेंगे। ठीक है, so let's see, one second student. Okay okay, see here student, ये मेरे सामने पीपीएससी का पेपर है। ठीक है, paper number three, paper number three मेरे सामने है स्टूडेंट, जिसमें हम थ्री आवर का टाइम रहता है आपके पेपर का। ठीक है, ये हमने पहले भी डिस्कस किया है। तो पेपर पे मूव करते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड। देखिए, अच्छा, सारे क्वेश्चंस कंपलसरी हैं, तो क्वेश्चन नंबर वन से हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर वन पे आप ध्यान दीजिए, कहता है discuss the characteristics of Indian labour market. कहता है इंडियन लेबर मार्केट के ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन पुट कर ले। मैं थोड़ा सा इसको स्क्रीन को बड़ा कर दूँ सो that आपको क्लियर कट दिखाई दे। हाँ जी, तो क्वेश्चन पढ़ो बच्चे मेरे साथ साथ। कहता है discuss the characteristics of Indian market, what are the reforms that need to be improve the state of employment in India, and what do you the four codes on wages, on industrial relation, on occupational health, safety and working condition and on social security purpose in achieving the labour form reforms. तो यहाँ पे ये तीन, अ, you know उन्होंने बात की है। पहला जो ये बात करता है क्वेश्चन, सबसे पहले तो वो आप ध्यान दीजिए बच्चे वर्ड पे डिस्कस, वो यहाँ पे आपको क्रिटिकली एनालाइज करने के लिए नहीं बोल रहा है। इसका मतलब बहुत ज़्यादा हमें क्वेश्चन में क्रिटिसिज्म नहीं करना है, सिर्फ उसने हमें एक जर्नल डिस्कशन करने पे बत-, बोला है। ठीक है, तो सबसे पहले स्टूडेंट आपको इंडियन लेबर मार्केट के बारे में पता होना चाहिए। पहले तो ये पता होना चाहिए कि जो हमारा लेबर है, वो कंकरेंट लिस्ट में आता है। तीन लिस्ट हैं हमारे पास, एक यूनियन लिस्ट, एक स्टेट लिस्ट और एक हमारी कंकरेंट लिस्ट। तो कंकरेंट लिस्ट क्या कौन सी होती है जिसमें स्टेट और सेंटर दोनों कंट्रोल करते हैं? यस और नो, क्लियर आपको ये बात? तो सबसे पहले तो लेबर आपको पता होने चाहिए कि कंकरेंट लिस्ट में है, इसका मतलब क्या है कि तीनों लॉ बना, दोनों लॉ बना सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट भी बना सकती है और सेंटर गवर्नमेंट भी बना सकती है for the rules and regulations regarding the labour force. ठीक है जी, is that clear, yes और नो? अच्छा, फिर वो रिफॉर्म्स के बारे में बात करता है और इंडियन लेबर रिफॉर्म्स किस तरीके से you know अब तक हुए हैं। इसका मतलब क्या है कि जो कॉन्टेक्स्ट होना चाहिए क्वेश्चन का वो सबसे पहले हमारा हिस्ट्री से स्टार्ट होना चाहिए कि सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन के अंदर थोड़ा सा बताओगे कि हाँ जी किस तरीके से इंडिया की जो लेबर फोर्स मार्केट है, लेबर मार्केट है, उसके अंदर किस तरीके से टाइम टू टाइम रिफॉर्म्स किए गए हैं, कौन से लॉज हैं, ठीक है, लॉज और एक्ट्स की यहाँ पे बात करोगे, लॉज एंड एक्ट्स की हम यहाँ पे बात करेंगे और फिर हम यहाँ पे थोड़े अपने सजेशंस भी देंगे कि किस तरीके से हमारी जो लेबर मार्केट है, जहाँ ये जो यहाँ जो लेबर फोर्स है उसको किस तरीके से हम बेटर, बेटर बना सकते हैं, उसको किस तरीके से हम उसमें रिफॉर्म्स करके अच्छे रूल्स एंड रेगुलेशंस ला सकते हैं, सो दैट ऑब्वियसली कोई भी इकॉनमी ग्रो करती है that is totally depend on its labour market, right. कोई भी लेबर इंटेंसिव अगर मार्केट है हमारा, कोई भी वर्क है स्टूडेंट, इंडस्ट्रीज़ हैं, कंपनीज हैं, that is totally depend upon your labour, ठीक है। अगर उनका बहुत ज़्यादा ओवर एक्सप्लॉयटेशन होगा या बहुत ज़्यादा यू नो बहुत ही ज़्यादा यू नो आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत ही ज़्यादा ऐसे हैं जो यू नो एक इन्वायरमेंट को सूट नहीं करते हैं, ठीक है, तो लेबर जो है वो शिफ्ट होनी शुरू हो जाती है, वो माइग्रेट करना शुरू कर देती है, ठीक है जी। तो लेबर जो एक्ट है हमारे या लेबर फोर्स से रिलेटेड जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो टाइम टू टाइम क्या होने चाहिए, इवेल्युएट होने ही चाहिए। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप अपना कंक्लूजन देंगे, ठीक है, ओके। तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया दे रही हूँ बच्चे, इसमें मैं पूरा पूरा क्वेश्चन या इस तरीके से मैं डिस्कस नहीं कर पाऊँगी, या यू नो दैट, ठीक है, आप समझ भी रहे होंगे इस बात को, ठीक है, क्योंकि ऐसे पूरा क्वेश्चन लिखना तो इम्पॉसिबल चीज़ है ना। मैं आपको जस्ट एक आइडिया दे सकती हूँ, उसके बाद प्रैक्टिस करना तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट। क्या क्या चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी है क्वेश्चन लिखते टाइम, मैं सिर्फ आपको वही गाइड करूँगी। अच्छा, सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या था, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट पे क्वेश्चन है हमारा, इज वन ऑफ द, देखो एक चीज़ याद रखो, अगर आपको पहली बार में क्वेश्चन समझ में ना आए उसको प्लीज़ सेकंड बार, second time, third time, fourth time आप उसको रिवाइज कर सकते हैं, बट ऐसा गलती नहीं करना है कि पता चले आपने क्वेश्चन पढ़ा one of the pillar sustain development critically analysis the, और उसके बाद आपने लिखना शुरू कर दिया, और जब आप लिख रहे थे तब आप इतने सेंटी हो गए उस चीज़ को लेकर, या फिर आपका माइंड इतना डाइवर्ट हो गया कि लास्ट तक आते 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 आपको पूरे क्वेश्चन की आपने सेंस ही खो दी। Do you get my point और नो?
Are you getting my point और नो? मैं क्या कह रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि जब आप क्वेश्चन को पढ़ते हो, फॉर एग्जाम्पल यही एक क्वेश्चन है मान लीजिए, सबसे पहले तो अपने माइंड में एकदम फिट कर लो कंप्यूटर की तरह कि आपको सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड वर्ड में लिखना है, टेन मार्क्स का क्वेश्चन है तो हंड्रेड वर्ड में लिखना है, इसका मतलब बहुत ही लिमिटेड वर्ड है आपके पास। सबसे पहले क्वेश्चन को तोड़ो, ब्रेक करो स्टूडेंट, और उसको एक एक करके उसका पार्ट जो है उसको एड्रेस करना शुरू कर दो। जैसे पहले देखो, कहता है infrastructure investment is one of the key pillar of sustained economic development. यहाँ तक उसका हमारा पहला पोर्शन रेडी हो जाता है कि इसका मतलब ये है कि पहले पार्ट में वो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट के बारे में बात कर रहा है, जो हमारा की पिलर है for the sustain economic development. कोई भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो ही नहीं सकती अगर आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है। तो पहले में तो आपको यही एड्रेस करना है। दूसरे में देखो, critically examine the recommendation of task force on national infrastructure pipeline to promote infrastructure investment in India. ये हमारा सेकंड बात करता है। इसका मतलब क्या है, क्रिटिकली एग्जामिन का मतलब कि अगर उसमें कुछ लूप होल है टास्क फोर्स के अंदर, उसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पे क्या देनी है, अपनी सजेशन देनी है, उसको क्रिटिकली एनालाइज करना है स्टूडेंट, मतलब कि उसकी एडवांटेजेस भी देखनी है हमें और उसकी डिसएडवांटेजेस भी देखनी है, उसका ये भी देखना है कि क्या एडवांटेज हो रहा है, उसका ये भी देखना है कि क्या एडवांटेज नहीं हो रहा है, और लास्ट में आप अपना कंक्लूजन तो देंगे ही देंगे, डेफिनेटली देंगे। तो दो पार्ट हैं स्टूडेंट, दोनों को एड्रेस करने के लिए आपके पास मार्क्स हैं टेन और वर्ड भी आपके पास टेन हंड्रेड ही है, ठीक है। तो आप जो है वो उस क्वेश्चन को इस तरीके से फ्रेम कीजिए कि आपका जो क्वेश्चन है वो यहीं तक रहे। सबसे पहले तो आप यही बताओगे उस क्वेश्चन के अंदर कि हाँ जी, जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करने का क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं, किस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो हमारी इकॉनमी को किस तरीके से वो सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ऑब्वियसली स्टूडेंट सपोज कीजिए अगर रोड नहीं होंगे, अगर आपके बेटर रोड नहीं होंगे तो ट्रांसपोर्ट बेटर नहीं होगा, ट्रांसपोर्ट बेटर नहीं होगा इसका मतलब गुड्स एंड जो भी हमारी इसेंशियल गुड्स हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या है, सर्विस सेक्टर आपका बहुत वीक है, यस और नो। आपका सर्विस सेक्टर, आप सर्विस ही नहीं प्रोवाइड कर रहे, आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट ही इतना घटिया हो गया है, राइट। रोड नहीं है, जिस चीज़ को लाने में आपको, अ, सिर्फ टू आवर लगने चाहिए वहाँ पे आप सेवन सेवन आवर लग रहे हैं, राइट। तो ट्रांसपोर्टेशन का ही खर्चा आपका इतना आ गया क्योंकि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर ही अच्छा नहीं है, आपके पास वेयर हाउसेज नहीं है गुड्स को स्टोर करने के लिए, यस और नो। आपके पास स्टोरेज हाउस नहीं है, आपके पास बिल्डिंग नहीं है, तो कैसे सस्टेन करोगे आप अपनी इकॉनमी को? इकॉनमी को सस्टेन नहीं कर सकते ना, यस और no. So that's why student यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन में वो बात करता है स्टूडेंट हमारी, किससे बात करता है, explain the structure and state of power sector. फिर नेक्स्ट टाइम पे वो पावर सेक्टर की बात करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी के बिना पॉसिबल, हर चीज़ पॉसिबल, पॉसिबल ही नहीं है, हर चीज़ पॉसिबल नहीं है। इंडिया के अंदर और क्या प्रॉब्लम है? इंडिया के अंदर जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो ग्रो क्यों नहीं कर पा रहा है? ये उसका एक ही रीज़न है, that is lack of power. हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी नहीं है बच्चे। We are, we are hungry, ठीक है, we are hungry for power, not political power, ठीक है, बट इलेक्ट्रिकल पावर। हमारे पास, हमारे घरों में इलेक्ट्रिसिटी पूरी नहीं आती है। तो इंडिया में हालत देखिए, ये तो मैं एक बहुत ही you know एक अर्बन एरिया में यहाँ से मैं लेक्चर डिलीवर कर रही हूँ, यहाँ पे 24 आवर सर्विस है। अदरवाइज़ आप रूरल एरियाज़ में जाइए, आप ऐसे, अ, मार्जिनल एरियाज़ में जाइए, आप, अ, लेह लद्दाख वाली साइड या फिर आप ऐसे अंडर डेवलप्ड एरिया के अंदर जाइए, आप देखिए वहाँ पे आज भी बारह-बारह घंटे लाइट नहीं आती। रीज़न प्रोड्यू-, अ, प्रोडक्शन ही नहीं है इतनी ज़्यादा। तो इंडस्ट्रीज़ की तो दूर दूर तक बात नहीं, इंडस्ट्री कब लगेगी? जब पावर होगी आपके पास, because without power आप इल-, अ, इंडस्ट्री जनरे-, अ, रन नहीं कर सकते। और अगर आपके पावर की कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, आप जो कमर्शियल एरियाज़ है वहाँ पे आप देखिए पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी का रेट कितना ज़्यादा है, तो वहाँ का जो पावर का, अ, वो, अ, एक्सपेंसेस अगर वो ज़्यादा होंगे, इलेक्ट्रिसिटी का, अ, खर्चा ही आपका इतना ज़्यादा एक्सपेंसेस, तो ऑब्वियसली आपके गुड्स जो होंगे वो भी तो एक्सपेंसेस ही होंगे। तो आप कॉम्पीट, कॉम्पीट नहीं कर पाएँगे मार्केट के अंदर। चाइना से जो माल आ रहा है, मान लो वो 5 रुपए का बिक रहा है और आप 10 रुपए का बेच रहे हो, तो कहाँ सस्टेन कर सकते हो आप? नहीं कर सकते। So that's why power sector जो है वो इंडिया के अंदर यहाँ पे बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है, उसका स्ट्रे-, स्ट्रेंथन होना बहुत ज़रूरी है। तो यहीं पे ये इसी की बात कर रहा है, proposal to privatise power distribution company, जो आगे जाके कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती हैं पावर को, उसकी बात कर रहा है। इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल उस टाइम पे आया था स्टूडेंट 2020 में। तो स्टूडेंट ये जो क्वेश्चन है वो करंट अफेयर से ही है। ज़्यादातर जो मेंस के क्वेश्चन होते हैं उसमें करंट, अ, जो होता है उसको आपको एड्रेस करना ही चाहिए। अगर एग्जामिनर ने नहीं पूछा, मैं कहती हूँ तब भी आप एड्रेस ज़रूर करो उसका एक आधा पॉइंट, ठीक है, ओके ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। कहता है discuss the concept of network trading. Network trade के बारे में यहाँ पे ये बात करता है, नेटवर्क प्रोडक्ट के बारे में बात करता है। फिर ये कहता है do you think that COVID nineteen crisis has presented India with a unique opportunity to replace China as the manufacturing hub of the India. देखा, फिर से बात हब की आती है मैन्युफैक्चरिंग की, क्योंकि आपका जो सबसे वीक सेक्टर है that is our manufacturing sector, right. तो यहाँ पे उससे बात करता है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए फिर से, कहता है क्रिटिकली एनालिसिस है suspension of insolvency and bankruptcy code. You know that कि बैंक के अंदर सबसे मेन प्रॉब्लम क्या है, डेट की, डेट क्लियरेंस नहीं हो पाता है, तो उसी से रिलेटेड गवर्नमेंट यहाँ पे बात कर रही है। कहता कोविड नाइन्टीन आ गया, अब तो और भी ज़्यादा डेट बढ़ेगा, तो उसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन को एड्रेस करने के लिए बोला है। सिक्स क्वेश्चन में कहता है comment on the stance of Indian government on the regulations of crypto currency. Crypto currency पता है ना, डिजिटल कॉइन, राइट। डिजिटल जो हमारी मार्केटिंग है, ब्लॉकचेन जो हमारी मार्केट है, क्रिप्टो करेंसी, बिटकॉइन के बारे में, उन्हीं से रिलेटेड रेगुलेशंस के ऊपर यहाँ पे ये क्वेश्चन पुट करता है, ठीक है जी। ओके, सेवन्थ नंबर क्वेश्चन में कहता है, कहता है in post economic reforms the slow down of agriculture sector of Punjab. अब देखिए बच्चे, यहाँ पे क्वेश्चन पंजाब से रिलेटेड पूछा गया है, तो ऑब्वियसली स्टूडेंट आपको पंजाब जी के बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, पंजाब का जो करंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट होना चाहिए। सी here student, Punjab का चाहे आपका स्टैटिक पोर्शन है, चाहे फिर पंजाब का आपका इकोनॉमिकल इकोनॉमी है, पंजाब का आपका बजट है, जब भी स्टूडेंट आपका एग्जाम आएगा उस टाइम पे आपको बजट, इकोनॉमिक सर्वे, आपको हर चीज़ पढ़नी पड़ेगी। मेरे से कोई बच्चा आके ये ना पूछे कि मैम क्या मैं इकोनॉमिक सर्वे पढ़ लूँ, क्या मैं बजट पढ़ लूँ पंजाब के लिए अब, तो मेरा आंसर आगे से यही होगा कि आपसे नहीं होगा अब, ठीक है। मेरा आगे से आंसर, मैं आपको आंसर नहीं करूँगी, क्योंकि अब मैं आपको वीडियोस में बिल्कुल क्लियर कट बोल रही हूँ कि जब भी आपका एग्जाम आएगा, जब फॉर एग्जांपल मान लीजिए अगस्त में आपका पेपर हो रहा है, तो फेब मार्च के अंदर हर एक स्टेट का पंजाब बजट जो है और इकोनॉमिक सर्वे आता है, उसको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। पंजाब का बजट जो है, इकोनॉमी जो है, उसके बारे में आपको लेटेस्ट जो अपडेट होना चाहिए वो आपके पास होना ही चाहिए। स्पून फीडिंग बच्चे मत ही करना, बेटर है मेरे हिसाब से तो। खुद से रिसर्च करके रखोगे तो सौ चीज़ें और नहीं पता चलेंगी, ठीक है। ये मत सोचना ज़्यादा डेढ़ सियाने बन के कि हाँ जी हम तो फलाने फलाने का मटेरियल ले लेंगे, वहाँ वहाँ से पढ़ लेंगे, तो प्लीज़ ऐसा मत करना, ठीक है। खुद से रिसर्च करना बच्चे, खुद से पढ़ना, आपको सौ चीज़ें आपको उसके साथ नई और पता चलेंगी जो आपको मेंस में बहुत हेल्प करेंगी। लेकिन हाँ, इस टाइम पे अगर कोई बच्चा मेरी वीडियो देख के मेंस की प्रैक्टिस कर रहा है या ऑलरेडी वो प्रैक्टिस कर रहा है, उसको फिर वहाँ पे इकोनॉमिक सर्वे या बजट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है जो पहले है, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का बजट पढ़ने बैठ जाओ, नहीं, वो किसी काम का नहीं है, ठीक है। जो अब लेटेस्ट आएगा, हाँ, उसको आपको पढ़ना है, ठीक है। ओके, क्लियर है जी, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है हमारा कोविड लूमिंग इम्पैक्ट, कोविड के बारे में क्वेश्चन है। खैर अब तो ये चीज़ इतनी रेलिवेंट रही नहीं है। नेक्स्ट है, कहता है in the consolidation of public sector viable, कहता है सस्टेनेबल सोल्यूशन क्या हो सकती है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, ठीक है। फिर से इकोनॉमी का क्वेश्चन है यहाँ पे। फिर वो इलेवेंथ में फिर से बात करता है, कहता है do you think that the reforms in policy as a law reform law enforcement agency is one of the bottleneck in the internal security of India. यहाँ पे बात वो इंटरनल सिक्योरिटी की करता है, जैसे कि लेफ्ट एक्सट्रीमिज्म, ठीक है, जो हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम है, जैसे कि नक्सलिज्म की जो हमारी प्रॉब्लम है आसाम वाली साइड, मणिपुर साइड, तो आपने अभी सारे बहुत सारे कांड देखे होंगे, जो दो ट्राइब्स हैं उनके बीच में कितना कुछ होके हटा, you know that कि मणिपुर पूरा जल गया था, ठीक है। तो ये जो है ये सब कुछ हमारी इंटरनल सिक्योरिटी के मैटर्स हैं जिनके बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए।
नेक्स्ट है student explain the dark web. Dark web आपको पता ही है स्टूडेंट, जहाँ पे इलीगल तरीके से एक्टिविटी होती है ऑनलाइन, जैसे कि हमारा मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, टेररिज्म हो गया, ठीक है, ये सब कुछ जो है उनका जो डेटा और मनी जहाँ पे एक्सचेंज होती है दैट इज़ डार्क वेब। मैंने ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हमारी जो एडवांस साइंस थी मैंने वहाँ पे भी इसके बारे में बात की थी। फिर कहता है, कहता है often the causes of violent extremism are the characteristics in push and pull factor, individual and community, critically the individual and community, community factor which are, which are useful to understand the extremism in India. Extremism in India, इसमें आप पंजाब का भी ले सकते हो क्योंकि पंजाब एक इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करने वाला स्टेट है और यहाँ पे खालिस्तान की जो मूवमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा यू नो कई बार एग्रेशन यहाँ पे आ जाता है, एग्रेसिव तरीके से वो थोड़ा हो जाती है। जैसे पीछे से अमृतपाल का आपने केस देखा ही था, उस टाइम पे थोड़ा सेंटिमेंट्स जो हैं वो यू नो, करने की ट्राई की थी, ठीक है, बट अभी ऐसा कुछ नहीं है। ग्राउंड लेवल पे ये इतना वर्क नहीं है, इतना ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है बिकॉज ग्राउंड लेवल पे लोगों का सपोर्ट है नहीं इस चीज़ को, ठीक है। Okay okay, next 14 number question देखिए, कहता है India has been strongly criticise the state sponsored cross border terrorism, ठीक है। क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पे यहाँ पे बात हो रही है स्टूडेंट, जैसे कि इसका हमारा एक ही एग्जाम्पल जो बहुत ही प्यारा है दैट इज़ अवर पाकिस्तान, ठीक है, तो किस तरीके से वो स्पॉन्सर करता है। उसी तरीके से हमारा 15, अच्छा 15 नंबर क्वेश्चन देखो, 15 नंबर क्वेश्चन देखो, यहाँ पे इसने डेटा दिया हुआ बच्चे, ठीक है, डेटा दिया इसने यहाँ पे। अब यहाँ से इस डेटा से इसने 3 क्वेश्चन यहाँ पे डिराइव कर लिए। ये हमारा स्टेटिस्टिकल और ग्राफिकल से हमारा क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं बच्चे आपके। 16 नंबर देखो, कहता है based on this data answer करो इस क्वेश्चन को। एवरेज इनकम विलेज एक्स की इतनी है, वाई की इतनी है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ इनकम इतनी है, इतनी है, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इतने हैं, इतने हैं। 3 क्वेश्चन नीचे इसने पूछा, कहता है in which village is the variation income greater, कहता है किस विलेज की ग्रेटर होगी भाई। दूसरे पे कहता है what is the combine standard deviation of village X and Y put together, ठीक है, 2 क्वेश्चन इसने यहाँ से पुट किए। तो इस तरीके से स्टूडेंट आपके क्वेश्चंस आते हैं। द ऐसा कोई टेंशन लेने वाली बात है नहीं स्टेटिस्टिकल को लेकर, ठीक है, बिकॉज क्लास में आपको बहुत आराम से ईजिली तरीके से आपको करवा दिया जाएगा, ठीक है, ओके, ठीक है जी। तो इसी के साथ स्टूडेंट मैं ये सेशन कर रही हूँ ओवर, और हमारा न्यू बैच स्टार्ट होने जा रहा है फ्रॉम फाइव, फाइव फेब से हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है आई थिंक सो कि for the punjab civil services। Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उस पर कॉल करके आप यू नो, जो भी आपका डाउट है उसको आप क्लियर कर सकते हैं और इवन आप रजिस्टर भी कर सकते हैं फॉर आवर PCS बैच, जिसमें बेसिक से लेकर एडवांस तक आपकी फुल प्रिपरेशन करवाई जाएगी प्री प्लस मेंस, ठीक है जी। ओके स्टूडेंट, मैं सेशन कर रही हूँ यहाँ पे over. Thank you, thank you so much, have a nice day.